आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा वीट ग्रास कैसे बनाते हैं। वीट ग्रास बनाने की विधि और कौन से रोग में इसका प्रयोग होता है, सत्य प्रयोग है या झूठा नहीं है, उसी को मैं आप लोगों को बताऊंगा। इसको पतंजलि के आचार्य बालकृष्ण महाराज और बाबा रामदेव ने भी इस पर प्रशिक्षण किया है और सत्य भी हुआ है, तो इसको सज्जन साधारण भी पी सकता है। इसको कैसे करिए, जो पौधा देख रहे हो मैं खेत से लिया हूँ सुबह सुबह गेहूं के खेत से। तो गेहूं का यह पौधा है छोटा सा, जब न नवकली होता है तो इनके या तो गमलों में जवार बो करके इसका प्रयोग कर सकते हो। गेहूं के जवारे का रस निकाल लीजिए, इसका पत्तों का रस निकालना है, कोमल कोमल पत्तों का, और 10-15 मिली रस, 15 मिलीग्राम उसमें से गिलोय का रस मिलाना है आपको। गुरुद बेला बोलते हैं छत्तीसगढ़ में गिलोय रस को, या उसमें नीम के पत्ते और तुलसी के पत्ते का रस, नीम पत्ता और तुलसी का पत्ता का रस मिला करके एक कप की मात्रा में अगर आप पीते हो तो कैसा भी आपका किसी भी प्रकार का शरीर में कैंसर हो गया हो, ब्लड कैंसर हो गया हो, या किसी प्रकार का इन्फेक्शन कैंसर हो गया हो, प्रमेह रोग हो गया हो, बुखार हो गया हो, मलेरिया हो गया है, ज्वर हो गया हो, उसको यह शर्तिया करता है। यह आजमाई गई शर्तिया प्रयोग है, इसमें किसी प्रकार संदेह करने की कोई बात नहीं है। तो इनका प्रयोग करके आप लाभ प्राप्त कर सकते हो, कैसा भी कैंसर रोग हो, इसको आजमा कर देखना। बाजीकरण में कवच के बीज और गेहूं के को दूध में पकाकर ठंडा कर उसमें गाँव घी मिलाकर पीने मात्र से कैसा भी आपका बाजीकरण कमजोरी है, बाजीकरण स्तंभन शक्ति, उसको पूर्ण रूप से ताकत देता है। यह मैंने प्रयोग आप लोगों को बताया। इसी तरह से त्वचा विकार पर भी यह काम करता है, कुष्ठ रोग में भी काम आता है और खांसी आदि कई प्रकार के रोगों में। अगर मूत्र में किसी भी प्रकार का पत्थर रोग हो गया हो तो गेहूं और चना को मिला करके उसका क्वाथ या काढ़ा बना करके अगर रोज़ खाली पेट तीन टाइम पिया जाए, सुबह शाम दोपहर, तो कैसे भी आपका पथरी हो उसको यह गला करके निकालती यह गेहूं। तो आप कैंसर पर भी इसका प्रयोग कर सकते हैं और बाजीकरण में भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, पथरी पर भी प्रयोग, इसके कई आयुर्वेदिक में प्रयोग बताए जाते हैं, लेकिन गेहूं के ज्वारे का मैंने प्रयोग बता दिया। तो इस तरह से आप प्रयोग करके स्वस्थ लाभ प्राप्त कर सकते हो। द्वितीय है, छोटा छोटा होना चाहिए, अच्छा रस निकल जाता है। हरिओम।